हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. मैं आपकी दोस्त पायल आपका इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे M&M के बारे में, Adani Total Gas के बारे में एंड डिलीवरी शेयर के बारे में। और वीडियो के एंड में हम एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किया गया स्टॉक शेयर करेंगे, जिसके टारगेट प्राइस और स्टॉप लॉस के बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। पर उससे पहले ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। Brokerage house Motilal Oswal financial services Mahindra and Mahindra को लेकर बुलिश है, क्योंकि ऑटोमेकर अपने सभी सेक्टर में स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस की रिपोर्ट करने के लिए तैयार है। दोस्तों, ब्रोकिंग फर्म ने रुपीज टू थाउजेंड फाइव पर शेयर के टारगेट प्राइस के साथ M&M के स्टॉक पर अपनी बाय रेटिंग दोहराई है, जो बीएसई पर मंगलवार के 1656 पर शेयर के क्लोज प्राइस से 21% का अपसाइड है। In its research brokerage firm ने कहा है कि फाइनेंशियल ईयर 2023 से 26 तक एंटिसिपेट 12% रेवेन्यू वृद्धि के साथ M&M अपने सभी सेक्टर में स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस के लिए तैयार है। सितंबर क्वार्टर में M&M का स्टैंडअलोन रेवेन्यू 16% बढ़कर 24,310 करोड़ रुपीस हो गया। टॉप लाइन में वृद्धि ऑटोमोटिव बिजनेस से हुई, जो ईयर ऑन ईयर 22% बढ़कर 18 करोड़ रुपीस हो गई। हालांकि कंपनी का फार्म इक्विपमेंट बिजनेस रुपीस 5,900 करोड़ रुपीस पर स्थिर रहा, जबकि पिछले साल के सेम पीरियड में ये 5,900 करोड़ रुपीस था। सो दोस्तों, मोतीलाल ओसवाल को स्ट्रॉन्ग ग्रोथ प्रोस्पेक्ट के कारण M&M के शेयर में 21% की बढ़ोतरी की उम्मीद है। सो ये एक पॉजिटिव न्यूज है M&M शेयर के बारे में। बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज की, पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपको ऐसे स्टॉक खुद से फाइंड आउट करना सीखना है और एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर बनना है तो आप हमारा fundamental एनालिसिस कोर्स जरूर ज्वाइन करें। इसमें हमने मल्टीबैगर स्टॉक फाइंड आउट करने के कुछ सीक्रेट स्क्रीनर शेयर किए हैं, जिससे आपको मल्टीबैगर स्टॉक फाइंड आउट करने में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप हमारा fundamental एनालिसिस कोर्स सिर्फ फोर नाइनटी नाइन रुपीज में जरूर ज्वाइन करो। बात करते हैं सेकंड न्यूज के बारे में। दोस्तों, Adani Total Gas बुधवार को शिगन क्वांटम टेक्नोलॉजीज के साथ एक एमओयू पर साइन किए हैं, जिसका एम सीएनजी और एलएनजी जैसे क्लीनर फ्यूल और बदलाव को सक्षम करने के लिए डिकार्बोनाइज करना है। अडानी टोटल ने एक एक्सचेंज फाइलिंग में कहा है कि एमओयू के तहत एटीजीएल और शिगन दोनों कोलैबोरेशन के वेरियस सेक्टर का पता लगाएंगे। In the technical setup Adani Total के लिए इमीडिएट सपोर्ट लेवल 1020 रुपीज पर देखा जा सकता है। हायर लेवल पर नियर टर्म रेजिस्टेंस 1150 से 1175 रुपीज के जोन पर पाया जा सकता है। Anand Rathi shares and stock broker के senior manager technical research analyst Jigar S Patel ने कहा है कि सपोर्ट 1020 रुपीज और रेजिस्टेंस 1175 रुपीज पर होगा। एक महीने के लिए एक्सपेक्टेड ट्रेडिंग रेंज 920 रुपीज से 1260 रुपीज के बीच होगी। डीआरएस फिनवेस्ट के फाउंडर रवि सिंह ने कहा है कि कोई नियर टर्म में 1150 रुपीज के टारगेट प्राइस पर स्टॉक को बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस 1030 रुपीज पर रखे। और वही ए आर रामचंद्रन ने कहा है कि अडानी टोटल में तेजी है, लेकिन डेली चार्ट पर 1327 रुपीज के नेक्स्ट रेजिस्टेंस के साथ ओवरबॉट भी है। इन्वेस्टर को करंट लेवल पर प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, क्योंकि 981 रुपीज के सपोर्ट के नीचे क्लोज होने पर नियर टर्म में 887 रुपीज का टारगेट प्राइस मिल सकता है, ऐसा टिप्स ट्रेड के रामचंद्रन ने कहा है। सो दोस्तों, Adani Total Gas को बाय रेटिंग दी है। टारगेट प्राइस 1150 पर बताया है विद स्टॉप लॉस 1030। बात करते हैं थर्ड न्यूज की। Logistic service firm Delhivery limited के शेयर्स ने आज एक महीने के बाद 400 रुपीज का लेवल फिर से हासिल कर लिया है। दोस्तों, डिलीवरी स्टॉक ने 5 दिसंबर 2023 को 400 रुपीज के लेवल को पार कर लिया, जब ये 402 रुपीज के इंटरडे हाई पर पहुंच गया। In the terms of technical, Delhivery का आरएसआई 52 पर है, जो दर्शाता है यह न तो ओवरबोट जोन में है न ही ओवरसोल्ड जोन में ट्रेडिंग कर रहा है। स्टॉक का बेटा 0.3 है, जो वन ईयर में बहुत लो वोलेटिलिटी इंडिकेट करता है। डिलीवरी के shares 5 days, 10 days, 20 days, 50 days, 200 days से अधिक, लेकिन 100 और 150 डेज के मूविंग एवरेज से कम ट्रेडिंग कर रहे हैं। और आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने शेयर को 500 रुपीज का टारगेट प्राइस दिया है। वहीं टिप्स रेट के अभिजीत ने डेली चार्ट पर डिलीवरी में तेजी दिख रही है और 407 रुपीज के रेजिस्टेंस से ऊपर क्लोज होने पर नियर टर्म में 440 रुपीज का टारगेट प्राइस मिल सकता है। सपोर्ट 381 रुपीज पर होगा, ऐसा टिप्स रेट के अभिजीत ने कहा है। और वही ग्लोबल ब्रोकरेज जेफरीज ने डिलीवरी के स्टॉक को 570 रुपीज के टारगेट प्राइस के साथ बाय रेटिंग दी है। सो दोस्तों, डिलीवरी के शेयर ने आज एक महीने के बाद 400 रुपीज का लेवल फिर से हासिल कर लिया है। सो ये एक पॉजिटिव न्यूज है डिलीवरी शेयर के बारे में। दोस्तों, ये थी आज की Stock News अपडेट। अब बात करते हैं आज के हमारे एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किए गए स्टॉक के बारे में। सुमित बगडिया ने सिप्ला का स्टॉक रिकमेंड किया है। BUY at around 1285.55 पर बताया है। टारगेट प्राइस 1340 with stop loss 1245। सो दोस्तों, ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then stay tuned, stay curious.